है नमस्कार गाइज yel Ka taka moine और सबका बायो लोजिस्ट चैनल केश आज हम श्टडी करेंगे क्यारेक्ट रिसे्ट्रिक्स ओफ लिउंग толी धन तीर्डिक्स रिप्रॉडिऊ के बारे में मैंने already characteristics of living things के और भी parts के उपर वीडियो बना रखी हैं जैसे कि living things grow and change, living things have movement, living things are made up of cells, living things need air, water and foods, all living things respire, living things respond to change in their environment, इन सभी topics के उपर already वीडियो बन चुकी हैं, आप इने देख सकते हैं, इन वीडियो के लिंक description में मिल जाएंगे, चलिए तो सुरू करते हैं, study करना, living things reproduce, आप जैसे कि इस slide में देख रहे हैं, बहुत सा animals होते हैं, जो की अपने बेबी को जन्म देते हैं, अपने बेबी को पैदा करते हैं, और बहुत सा animals होते हैं, जो की अंडे देते हैं, reproduction एक प्रिक्रिया है, जिसमें जीवीच चीजें अपने जैसे समान जीवीच चीजें पैदा करती हैं, सभी living things reproduce करते हैं, सभी living things पैदा करते हैं, और animals पैदा करते हैं, जन्म दे के बेबी को और अंडे देते हैं, जिसमें से young ones निकलता है, प्लांट भी जनन करते हैं, लेकिन दूसरे तरीके से, बहुत से प्लांट को उनके बीजों के द्वारा जाना जाता है, और बहुत से प्लांट ग्रो करते हैं, अपने तने से और लीवस से, लीवस मतलब पत्तियां, मैनने जननके ड लीवस मतलब प्लांट को कानट, प्लांट को कि भी जन प्लांट जेद का प्लांट. जए और अन टूसरे ओि उनके लीवस मतलब फ्लांट Alsनी तर लीवस ख quiénसे हम प्लांट करते हैं यूब ऀ चले तक टूल र